जम्मो कश्मीर के पुलवामा में CRPF काफिले पर हुए आतंकी हमले के एक महीने के बाद एक और बड़ी गटना हुई है जम्मो कश्मीर के बनी हाल में एक बार फिर CRPF के काफिले के पास एक सेंट्रो कार में दमाका हुआ है यह दमाका एक सेंट्रो कार में हुआ है और इसमें पांच लोगों के मारे जाने की सूचना है फिलहाल इसकी कोई पूश्टी नहीं हुई है जुरवाती जानकारी के अनुसार जम्मो कश्मीर के राश्ट्रिय राजमार्ग पर बनी हाल के निकिट सीरिया CRPF के काफिले के पीछे चल रही सेंट्रो कार में एक रहस्य में परिस्थितियों में विस्पोर्ट हुआ है बताया जा रहा है कि धमाके के वक्त यह कार CRPF वाहन के पास ही चल रही थी और इसने CRPF जवानों के काफिले को टकर मारी थी इस धमाके में CRPF के वाहन को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है आनिये सूतरो के अनुसार कार में हुआ धमाका बड़ा जबरदस था इससे कार के पर खचे उड़ गए इस गटना में पाँच लोगों के मारे जाने की सूचना है वहीं कार में सवार ड्राइवर फरार बताया जा रहा है शुरुआत दावों के अनुसार कार में धमाका उसमें लगे गैस सिलंडर से हुआ है